Shree shivay-namastubhyam दर्शकों, हर हर महादेव, आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं मित्रों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। मित्रों, आप सभी जानते हैं सावन का पवित्र माह चल रहा है। 12 अगस्त को सावन का चौथा सोमवार है और ऐसे में शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि भी सावन के सोमवार पर ही पड़ रही है। पूजनीय pandit pradeep ji mishra ने अपनी शिव महापुराण कथा में कई बार सोमवार की अष्टमी का वर्णन किया है। ऐसे में 12 अगस्त की यह सोमवार की अष्टमी बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक तो सावन का महीना है जो कि महादेव को समर्पित माना जाता है। सावन का सोमवार है और सोमवार की ही अष्टमी पड़ रही है। शुक्ल पक्ष की इस अष्टमी तिथि पर यदि आप देवाधिदेव महादेव को प्रसन्न करना चाहते हैं, अपने मन की कामना को पूर्ण करना चाहते हैं, महादेव से अपनी कामना को पूर्ण कराना चाहते हैं, तो सोमवार की अष्टमी के इस महासंयोग को अपने हाथ से जाना न दे। 12 अगस्त को इस एक उपाय को आप अवश्य ही करें। पूजनीय pandit pradeep ji mishra ने अपनी शिव महापुराण कथा में इस विशेष उपाय का वर्णन किया है। सात तिथियां होती हैं जिस पर यह उपाय यदि कोई भी जातक सच्चे मन से और पूर्ण विश्वास के साथ करता है तो महादेव उसकी कामना को अवश्य ही पूर्ण करते हैं और उसके सभी कष्टों को हर लेते हैं। तो आज के इस वीडियो को आप पूर्ण रूप से देखिएगा और सुनिएगा। आज के इस वीडियो में हम आपको उस अचूक से उपाय के बारे में बताएंगे जिसे आप कर अपने मन की कामना को पूर्ण कर सकते हैं, महादेव का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मित्रों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आवाज़ को सुन रहे हैं, तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि हमारा जब भी कोई नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होगा, जिसे पाकर आप उस उपाय को सबसे पहले कर पाएंगे। चलिए अब बढ़ते हैं उपाय की ओर। पूजनीय pandit pradeep ji mishra ने अपनी शिव महापुराण कथा में इस विशेष उपाय का वर्णन किया है। पांच दीपक का यह विशेष उपाय आपको सोमवार की अष्टमी पर अपने मन की कामना को पूर्ण करने का संयोग प्रदान करेगा। इस उपाय को करने के लिए आपको पांच दीपकों की आवश्यकता होगी और सोमवार की अष्टमी के दिन प्रदोष काल में इस उपाय को आपको कर लेना है। पांच दीपक आपको तैयार कर लेने हैं। चाहे तो आटे या मिट्टी के दीपक तैयार कर लें। सभी दीपकों में लंबी बातें लगाएं और शुद्ध देसी गाय के घी के दीपक आपको तैयार कर लेने हैं। शाम के समय प्रदोष काल में सबसे पहला दीपक आपको अपने घर के मंदिर में प्रज्वलित करना है। दूसरा दीपक पीने के पानी वाले स्थान के पास प्रज्वलित करना है, वहां पर पितरों का वास माना जाता है। तीसरा दीपक घर के मुख्य द्वार पर आपको प्रज्वलित करना है, जहां से मां लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करती है। चौथा दीपक आपको बेलपत्र के वृक्ष के नीचे जलाना है, क्योंकि बेलपत्र के वृक्ष में देवाधिदेव महादेव का वास माना जाता है। और पांचवा और अंतिम दीपक शिवालय के चौखट पर, मंदिर की चौखट पर या शिवजी के समक्ष में आप।